हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya mishra ki rasoi में। तो आज हम ले करके आ गए देखिए गाइस, बहुत टेस्टी सा यम्मी सा नारी का साग, यानी इसे यहाँ हमारे यहाँ नारी भी बोलते हैं, करमुआ भी बोलते हैं। आप लोग क्या क्या बोलते हैं प्लीज़ बताइएगा। तो आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya mishra ki rasoi में। तो देख सकते हैं गाइस, इस तरह से नारी की पत्तियां जो होती हैं, खराब जो पत्तियां होती हैं, सड़ी पत्तियां होती हैं, वो निकाल लेनी होती हैं। ये देखिए, और जो येलो पत्ती होती है वो भी हटा देनी होती है। इसका डंठल बनाना होता है। एक बात और गाइस, ये सब्जी आपको देखने में नहीं अच्छी लग रही होगी, मगर इसका टेस्ट हमारे तरीके से बनाएंगे तो बहुत अमेजिंग, बहुत टेस्टी लगता है टेस्ट। और आप इसे सिंपल तरीका है, बिल्कुल सिंपल तरीका है बनाने का, बिल्कुल तामझाम नहीं करना पड़ेगा। तो इस तरह से हम पहले साफ कर लेते हैं, क्योंकि इसको साफ करने में ही बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, आप देख ही सकते हैं। तो ये एक के जी है, तो चलिए साफ करके देखते हैं। तो देखिए साफ भी हो गई है और मम्मा हमारी उधर कट काटते जा रही हैं। तो ये देखिए इतना सारा कूड़ा निकला हुआ है, इसको हम हटा देंगे। हरी हरी पत्तियां काट लेंगे तो उस तरह से हम काट करके सारी रखते हैं। तो ये देखिए गाइस, हमारी सारी कट चुकी है। अब इसे हम एक कुकर में भर देंगे और इसमें एक से दो सीटी लगा लेंगे। बहुत ज़्यादा टाइम, बहुत ज़्यादा नहीं लगाएंगे। तो देखिए एक गिलास पानी ऐड करेंगे इसके अंदर, ये देख सकती हैं। तो चलिए, ये बहुत सेहतमंद होती है गाइस। थोड़ा सा किचन में, किचन छोटा है यहाँ का, तो थोड़ा सा समझिएगा। आ, ये देखिए अपने कुकर की लिड लगा दी है। अब हम दो सीटियाँ लगा करके इसको अच्छे से कुक कर लेंगे। बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, दो सीटियाँ लगानी है। आप देख लीजिए इस तरह से हमने रख दिया है। अब दो विसल आने के बाद जब सीटी निकल जाती है तब निकालते हैं। देखिए सीटी निकल चुकी है। और आप देखिए इस नारी के साग को दूसरे स्ट्रेनर में हम रखते जाएंगे, जिससे कि इसका नीचे का पानी है जो वो अलग हो जाए, जिससे कि हमारी जल्दी से जल्दी ठंडी हो जाए। क्योंकि ये हरी सब्जियां होती है, इससे आंखों की रोशनी और आयरन बहुत अच्छे से बढ़ता है हमारे शरीर में। तो इस तरह से आप क्या करें, इसको आप आसानी से निकाल दें। देखिए इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं आपको दिख रहा होगा, ठीक है। तो इसी तरह से सारी निकाल लेते हैं, फिर मिलते हैं। ये देखिए निकाल कर ठंडा कर लिया। तो देखिए ये हमने लहसुन ले लिया, तो दस से बारह कलियां लहसुन की थी, उनको छील लिया, काट लिया छोटा छोटा, और मिर्च भी काट ली हरी। बस इससे ज़्यादा इसमें कुछ भी नहीं लगने वाला। तो देखिए ये हमारे अच्छे से ठंडी हो चुकी है नारी। तो अब हम इसे क्या करेंगे, इसे लेंगे निचोड़। देखिए इस तरह से निचोड़ देंगे आसानी से। ये देखिए, तो अच्छे से निचोड़ना है इसका पानी, जिससे कि इसमें पानी ना रह जाए। तो आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, बस इतना ही, इतनी ही देर लगती है आपको बनाने में। उसके बाद आपको इस सब्जी को बनाने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा। बच्चे जो हरी सब्जी नहीं खाते हैं वो भी इसको एकदम से समझ लीजिए मांग मांग कर खाएंगे। और लहसुन का फ्लेवर अगर आपको अच्छा नहीं लगता है तो आप लहसुन ना डालें। तो जिस चीज़ का फ्लेवर अच्छा लगता है आप उस चीज़ का यूज़ करें। देखिए, ये जो पानी हमने इसमें रख रखा है, इसका यूज़ हमने अपने अगले चैनल पर बताया हुआ है, आप वो लोग जाकर देख सकती हैं। इसे फेंकना नहीं होता है, ये बहुत न्यूट्रिशियस होता है। अगर आप पीना चाहें तो पी सकती हैं, नहीं पीना चाहें तो आगे भी कर सकती हैं। तो इस पानी को आप देख सकती हैं। तो हमारे दूसरे channel Chhaya Mishra blog to M पर आप जाकर के देख सकती हैं। तो चलिए आप देख लेते हैं बनाना। तो इसको हम सरसों के ऑयल में ही बनाएंगे क्योंकि ये हरी सब्जियां सरसों के ऑयल में ही अच्छी लगती हैं। तो ये हमने डाल दिया है दो लैडल भर करके सरसों ऑयल। अब इसमें हमने जो काट कर रखा था लहसुन वो डाल देंगे और अच्छे से फ्राई कर लेंगे। अच्छे से फ्राई करेंगे इसको। उसके बाद में क्या करना है ये देख लेते हैं। ये देख सकते हैं गाइस, इसमें लहसुन डाल देंगे। अब लहसुन को हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे, लेकिन कढ़ाई को बहुत तेज नहीं करना है वरना ऊपर की स्किन जल जाएगी, लहसुन अंदर से पकेगा नहीं। तो इस तरह से आप इसमें डाल देंगे हींग, क्योंकि हींग का फ्लेवर इसमें बहुत अच्छा आता है। अगर आप लहसुन नहीं डाल खाते हैं तो लहसुन की जगह पर हींग डाल सकते हैं। अब इसमें डाल दी हरी मिर्च। और अब आपको कुछ नहीं करना है, जो आपने नारी रख रखी है निचोड़ कर, बस वही इसमें ऐड करनी है और इसको अब लगातार आपको फ्राई करना है। धीमी फ्लेम पर फ्राई करें या फिर तेज फ्लेम पर फ्राई करें, जैसे भी आप फ्राई कर पाएँ, एडजस्ट कर पाएँ, ताकि तली में चिपके भी नहीं। इसलिए इसमें थोड़ा सा ऑयल की मात्रा ज़्यादा लगती है और सब्जियों की अपेक्षा। और इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। अब इसे 10 मिनट लगेगा फ्राई होने में, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा और आपकी सब्जी बन करके तैयार हो जाएगी बहुत अच्छे से। तो चलिए इसे हम फ्राई करते हैं, उसके बाद में मिलते हैं। इसमें डालते हैं नमक, टेस्ट के हिसाब से नमक ऐड कर देंगे। यहीं पर शुरू में ही नमक आप अगर डाल देंगे ना सब्जी में तो पूरी सब्जी में अच्छे से नमक हो जाएगा, कहीं कम कहीं ज़्यादा नहीं होगा, इसलिए इसी में आपको नमक ऐड करना है। इस तरह से आप इसे अच्छे से फ्राई करेंगे, ये देख सकती हैं। तो ये देखिए अच्छे से चलाते हुए, स्टर करते हुए बढ़िया से फ्राई कर लेंगे। जितना अच्छे से इसे आप फ्राई करेंगे उतनी ही टेस्टी बन करके आएगी सब्जी। ये देखिए गाइस, अब इसे हम स्टर करते हुए पका लेंगे। एक बात गाइस और, अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आई हो तो please like, subscribe and share करिएगा, कमेंट करिएगा, जिससे कि थोड़ा सा आपके कमेंट पढ़ करके मोटिवेशन मिलता है आप लोगों के लिए अच्छी अच्छी सी रेसिपी लाने के लिए। तो प्लीज़ लाइक करिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए देख लेते हैं, अब हम अपनी रेसिपी को सर्व करेंगे इस तरह से। देखिए इसे पूड़ी, पराठा, रोटी, चपाती जिसके साथ भी खाना चाहें आप खा सकते हैं। तो I hope आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो please like, subscribe and share. मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट रेसिपी के साथ।